अब हम Henri Fayol का दिया हुआ फिफ्थ प्रिंसिपल डिस्कस कर लेते हैं, जिसको हम कह सकते हैं unity of direction. Yes, unity of direction जिसको हिंदी में कहते हैं निर्देश की एकता। इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग क्या कह रहे हैं, there should be one head and the one plan for the group of activities and the same objective. ऐसी एक्टिविटीज जिनका ऑब्जेक्टिव सेम होता है उनके लिए प्लान भी एक होना चाहिए और उनके ऊपर हेड भी एक ही होना चाहिए। अब इसको मैं एक एग्जांपल के थ्रू समझा देता हूं। मान लीजिए हमारे स्कूल के अंदर कुछ बच्चे ऐसे हैं जो फुटबॉल खेलना चाहते हैं, तो फुटबॉल खेलना उनका ऑब्जेक्टिव है। तो फुटबॉल खेलने वाले बच्चों के लिए मैं अलग से एक टीम बनाऊंगा क्योंकि उनका ऑब्जेक्टिव एक है। अब फुटबॉल खेलने वाली बच्चों का एक टीम बन गया, उन टीम का एक प्लान होगा, उस प्लान को हैंडल करने के लिए उनका टीचर भी अलग होगा, उनका कोच, उनका हेड जिसको हम कह सकते हैं। अब इसी तरह से मान लीजिए हमारे एक स्कूल में कुछ बच्चे बास्केटबॉल खेलना चाहते हैं, तो उनकी एक्टिविटीज़ क्योंकि सेम है तो उनकी मैं एक टीम बनाऊंगा, उनका एक प्लान भी होगा। अगर उनको कहीं पे खेलने जाना है, चाहे वो स्कूल में खेलें चाहे वो किसी, अ, किसी दूसरे स्कूल के साथ खेल कंपटीशन करने जाएं, तो उनका प्लान भी अलग होगा, तो उनका कोच भी तो अलग होगा। मतलब सेम एक्टिविटीज़ वालों का जिनका एक ही टारगेट है उनका हम अलग से एक प्लान बनाते हैं और उनका अलग से एक हेड भी होना चाहिए। अब किसी फर्म या ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, मान लीजिए हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हमारे पास दो प्रोडक्ट हैं। मान लीजिए हम स्कूटर भी बनाते हैं और हम मान लीजिए कार भी बनाते हैं। अब स्कूटर की एक्टिविटीज़ अलग होंगी, कार की एक्टिविटीज़ अलग होगी, तो इसीलिए मैंने क्या किया, स्कूटर की एक्टिविटीज़ के लिए अलग डिपार्टमेंट बना दिया, कार की एक्टिविटीज़ के लिए मैंने अलग से डिपार्टमेंट बना दिया, क्योंकि स्कूटर की मार्केट को लेकर अपनी प्रॉब्लम्स होंगी, कार को लेकर मार्केट में अपनी प्रॉब्लम्स होंगी, कार का अपना एक टारगेट होगा कार को बेचने को लेकर। तो इसीलिए मैंने क्या किया, स्कूटर का अलग प्लान बनाया, कार का अलग प्लान बनाया। स्कूटर के ऊपर मैंने क्या किया, स्कूटर के ऊपर मैंने एक स्कूटर के डिपार्टमेंट का अलग हेड बना दिया, कार के डिपार्टमेंट को संभालने के लिए हेड नंबर टू मैंने बना दिया। तो यहाँ पर क्या किया, हमने एक्टिविटीज़ के बेस पर अलग-अलग डिवीज़न बना दिए, अलग-अलग प्लान बना दिए और अलग-अलग मैंने उसके ऊपर उसके क्या बॉस भी बना दिए। तो ये क्यों ज़रूरी है? अगर आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को बहुत अच्छे तरीके से चलाना चाहते हो तो यहाँ पर Unity of Direction बहुत ज़रूरी हो जाता है। Yes, efficient running of an organisation, the unity of direction is important.
Unity of Direction बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को सक्सेस की ओर लेकर जाना चाहते हैं तो। तो जो एग्जाम्पल मैं आपको अभी स्कूटर और कार का समझा रहा था वो एग्जाम्पल यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है और आई होप ये एग्जाम्पल आपकी बुक में भी होगा। तो मतलब कहने का क्या है, ऐसी एक्टिविटीज जिनका ऑब्जेक्टिव सेम है, जिनका टारगेट सेम है, उन एक्टिविटीज का आप अलग से एक प्लान बनाओ और उनको हैंडल करने वाला एक अलग से ही हेड भी होना चाहिए। तो यहाँ पर जब हम Unity of Direction को अप्लाई कर देते हैं तो हमें कुछ बेनिफिट भी मिलने स्टार्ट हो जाते हैं, कुछ पॉजिटिव इफेक्ट। पहली बात तो यहाँ पर हमें स्पेशलाइजेशन का बेनिफिट मिल जाएगा, ऑर्गेनाइजेशन की एफिशिएंसी इंक्रीज होने वाली है, हमारे टारगेट हमको अचीव करने बहुत ईजी हो जाएंगे और दूसरी एक्टिविटीज के साथ हम बहुत ईजिली कोऑर्डिनेशन भी कर सकते हैं। बट अगर हम Unity of Direction को अप्लाई ना करें तो क्या होगा, सारी एक्टिविटीज मिक्स हो जाएंगी। स्कूटर के डिपार्टमेंट का बंदा उधर जा रहा है, वॉलीबॉल खेलने वाला फुटबॉल खेलने जा रहा है, फुटबॉल खेलने वाला वॉलीबॉल खेलने जा रहा है, तो सब बच्चे मिक्स हो जाएंगे। वो कोच कहेगा कि मैं उनको ट्रेनिंग दे देता हूँ, वो कोच कहेगा कि मैं उनको ट्रेनिंग दे देता हूँ। मतलब जब हम Unity of Direction को अप्लाई नहीं करते हैं तो हमारे टारगेट हमसे अचीव नहीं हो पाते, ऑब्जेक्टिव हमारा अचीव नहीं हो पाता, स्पेशलाइजेशन का बेनिफिट नहीं हो पाता, लड़ाई झगड़े भी कहीं ना कहीं स्टार्ट हो जाते हैं। तो Unity of Direction की एक सिंपल सी थीम है, there should be one head and the one plan for a group of activities have the same objective। मतलब ऐसी एक्टिविटीज जिनका ऑब्जेक्टिव सेम है उनके लिए प्लान और हेड एक ही होना चाहिए। तो ये है हमारा Unity of Direction.